नमस्कार दोस्तों, एक बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश। जीवन में हम सभी को कभी ना कभी किसी ना किसी से कष्ट मिला होता है। किस तरह के लोगों पर भरोसा करें, किस तरह के लोगों पर भरोसा ना करें, यह हमेशा एक बड़ा प्रश्न रहता है। लेकिन तीन तरह के लोग जिन पर कभी विश्वास नहीं करना चाहिए, को कथा के माध्यम से समझाया गया है। पंचतंत्र और हितोपदेश जैसी बहुत ही प्यारी प्यारी कहानियाँ हमारे देश में रही हैं और कथाओं के ज़रिए हमने कई बड़ी फिलॉसफीज़ को, कई बड़े दर्शनों को सामने रखा है। आइए इस कथा के माध्यम से इस बड़े सवाल का जवाब जानने की कोशिश करते हैं। एक गांव की घटना बताई गई है। हितोपदेश की जितनी आप कहानियाँ पढ़ेंगे, पंचतंत्र की भी, इनमें जानवरों को भी इंसान की तरह ही रखा गया है और ये बड़ा ही दिलचस्प पहलू रहता है। इसमें जानवरों का इंसान का संवाद होता है, तो इसमें बहुत लॉजिकल चीज़ों को देखने के बजाय इसके दर्शन को समझिए, इसके माध्यम से जो संदेश दे दिया जाना है उसको समझने का प्रयास करें। कुएं के पास से एक व्यक्ति गुजर रहा है, आवाज़ आती है, एक ब्राह्मण है और बहुत दरिद्रता में जी रहा है वो, लेकिन किसी परेशानी की वजह से काम ढूंढने जा रहा है। कुएं के पास से गुजरता है, उसे कुछ आवाज़ें आती है, झाँक कर देखता है, चार उसको चीज़ें दिखाई देती हैं। एक शेर दिखाई देता है, एक बंदर दिखाई देता है, एक सांप दिखाई देता है, एक मनुष्य दिखाई देता है। अब एक एक करके बारी बारी से, क्योंकि संदेश स्पष्ट करना है इसलिए इसमें जैसा कथा में बताया गया है कि शेर पहले कहता है, भाई मुझे बाहर निकालो, जीवन पर्यंत तुम्हारा ऋणी रहूँगा। मनुष्य कहता है, जो ब्राह्मण है बाहर, वो कहता है कि मैं पागल हूँ, शेर और मनुष्य की कोई मित्रता है, तुम मुझे निकलते ही खा जाओगे। तो कहता है, अरे मेरी खुद जान अभी खतरे में है, मैं इतना अधम नहीं हूँ कि कभी भी तुम जो मुझसे आ, मेरी मदद कर रहा है, मेरी जान बचा रहा है, उसको कोई हानि पहुँचाऊँगा। तुम मेरी बात को मानो, मुझे निकालो और मैं जीवन में कभी ना कभी तुम्हारे का, काम भी अवश्य आऊँगा। ये सुनते ही जो ब्राह्मण है उसका मन पसीज जाता है, वो शेर को बाहर निकाल लेता है। शेर आता है, अपने वादे के मुताबिक प्रणाम करता है, बिना उसको हानि पहुंचाए चुपचाप एक तरफ खड़ा हो जाता है, देखना चाहता है कि बाकी लोगों के साथ में क्या करने जा रहा है शेर। खैर, इसके बाद में जैसे ही दूसरी आवाज़ आती है, बंदर की आवाज़ है। अब बंदर यूं तो उछल कूद करके गहरे से गहरी जगह से आ जाता है, लेकिन कुछ ऐसी परिस्थिति में है कि नहीं निकल पा रहा है। जैसा मैंने कहा कि लॉजिक से ज़्यादा संदेश समझा जाए। अब बंदर भी यही मांग करता है, तो बंदर को लेकर कोई संशय नहीं रहता है, उसको बाहर निकाल लेते हैं। लेकिन बंदर से ये ज़रूर पूछते हैं ब्राह्मण महोदय कि भाई तुम्हें मैं निकालूं और मनुष्य को ना निकालूं, इसकी क्या वजह है? तो बंदर है वो कहता है कि तुम मुझे निकालो, मैं मनुष्य से भी ज़्यादा तुम्हारे प्रति समर्पित रहूँगा और जीवन में कभी ना कभी तुम्हें काम आऊँगा। बंदर जो है वो मनुष्य से ज़्यादा समर्पित रहने की जब बात कहता है तो थोड़ा ब्राह्मण भी चकित होता है और निकाल लेता है।
अब बारी आती है सांप की। अब इसमें देखिए कथा में बताया गया है कि पहले जानवर अपनी बातों को रख रहे हैं, इंसान जो है वो सबसे अंत में, उसका भी एक कारण है। अब सांप जो है वो भी इसी तरीके से याचना करता है। यहाँ तो बिल्कुल ही बात जो है वो समझ नहीं आती कि भाई तुम तुम तो तुरंत डसने वाले हो, तुम्हारा तो विष जो है इतना घातक है और तुम मेरे किसी काम भी नहीं आओगे। वो कहता है तुम मुझे बाहर निकालो, जीवन में एक मौका ऐसा अवश्य आएगा जब मैं ही तुम्हारे काम आऊँगा, कोई काम नहीं आएगा, और ये मैं तुमको वचन देता हूँ, तुम मुझे निकाल दो। ये वचन होता है और ऐसा लगता है कि ब्राह्मण सभी को निकालना ही चाहते हैं, तो वो सांप को भी निकालते हैं, सांप भी प्रणाम करते हैं और एक लाइन में बंदर, शेर और सांप खड़े हो जाते हैं। अब मनुष्य की आवाज़ आती है, भाई इतने करुणामयी हो, तुमने इन जानवरों को निकाल दिया, मैं तो तुम्हारा भाई हूँ, मनुष्य हूँ, तुम मुझे निकालो, प्रयास करो। थका मांदा ब्राह्मण सोच में पड़ता है, इतने में तीनों ये जो जानवर निकाले गए हैं ये कहते हैं इसको मत निकालना है, बड़ा बुरा व्यक्ति है। अब ब्राह्मण भी सकते में आ जाता है, वो पूछता है भाई ये ये लोग ये निरी हैं, अपनी जान बचाने के लिए याचना कर रहे थे, इनके मन में ऐसा भाव क्यों आया? बोले जानवर है, जानवर की समझ तक रहेंगे, तुम मुझे निकालो, तुम जब जानवरों की मदद कर सकते हो तो एक मनुष्य पर विश्वास नहीं कर सकते हो, और अगर तुम मुझे निकाल ही सकते हो, निकाल दोगे, मान लो कोई बात है भी, तो मैं अपने रास्ते, तुम अपने रास्ते, मुझे तुम बाहर निकालोगे तो निश्चित ही अगर ये लोग तुम्हें काम आने का वादा कर रहे हैं तो मैं भी जीवन में तुम्हारे सबसे ज़्यादा काम आऊँगा, ये वादा करता हूँ। उसको भी निकाल लिया जाता है। अब चारों चार जो है वो उसको प्रणाम करते हैं, अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। शेर अपने रास्ते, सांप अपनी जगह पे, बंदर अपनी जगह पर, और मनुष्य, वो मनुष्य जाते आते बताता है कि भाई मैं एक सुनार हूँ, सोने का काम करता हूँ, छोटा मोटा सुनार हूँ, बहुत बड़ा सुनार नहीं हूँ, फलानी जगह पर शहर में कार्यरत हूँ, कभी मेरी आवश्यकता हो तो मेरे पास आना, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। अब महाराज पंडित जी जो हैं वो तो काम की तलाश में निकले थे, तो अलग अलग दुकानों पर जाते हैं, अलग अलग जगह काम खोजने की कोशिश करते हैं, लेकिन काम मिलता नहीं। बड़े हताश हो जाते हैं, इतने हताश हो जाते हैं कि अब परिवार को क्या मुंह दिखाऊंगा, आत्महत्या करने का मन बना लेते हैं, इतनी हताशा हो जाती है। लेकिन इस सब के बीच में मन में विचार ये भी आता है कि यार ये जो चार लोगों को बचाया था, इनसे ज़रा कुछ बात भी कर ली जाए, कुछ हो सकता है कि कुछ मदद कर दे, देखें तो सही, आजमाएं तो सही। तो सबसे पहले बारी आती है बंदर की। तो बंदर ने कहा था मनुष्य से ज़्यादा काम आऊँगा। बंदर के पास जाते हैं। अब बंदर के पास जाते ही वो उनकी आवभगत करता है, तुरंत पहचान जाता है, बोलता सदैव ऋणी रहूँ, भोजन वोजन जो भी फल वल होते हैं वो कराता है, विश्राम के लिए जगह देता है अपने पेड़ वेड़ के आसपास। वो कहते हैं यार मेरा मकसद ये नहीं है कि मैं एक बार का भोजन कर लूँ, बड़ा हताश हूँ, आत्महत्या तक करने जा रहा था, कुछ काम नहीं मिल रहा है, क्या मदद कर सकता हूँ? बोले मदद ये कर सकता हूँ कि शेर की गुफा का रास्ता बता देता हूँ, उसने मदद का वादा किया था तो एक सलाह भी दे रहा हूँ और रास्ता भी बताऊँगा, सुरक्षित पहुँचा भी देता हूँ वहाँ तक, दूर से ही पहुँचाऊँगा भाई, हमारा उनका जो है उतना अच्छा संबंध नहीं है जितना आपका उनसे संबंध है। ब्राह्मण को याद आता, हाँ शेर तो शेर है, डर तो लगता है, लेकिन फिर भी चलो वादा है, जब मन बना ही लिया, जब जान ही देनी है तो किससे क्या डरना। बंदर के साथ में चल देते हैं, बताता है ये रही गुफा जंगल के राजा की, वनराज की। पंडित जी जो हैं उस तरफ को आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के बाद में गुफा पे जाकर आवाज़ लगाते हैं, सिंह महोदय सामने आते हैं, तुरंत पहचान जाते हैं, आओ भगत करते हैं। बोले बताओ क्या मदद कर सकता हूँ, अपने वादे पर अडिग हूँ, बहुत परेशान हूँ, धन नहीं है और जीवन इतना बुरा है कि आत्महत्या तक करने का मन कर रहा है। बड़े कष्ट में आ जाते हैं पंडित जी। शेर अंदर जाता है गुफा में, एक सोने का हार लेकर आता है, बड़ा कीमती, रत्न जड़ित, वो लाकर पंडित जी को दे देता है। पंडित जी देखते हैं बड़ा कीमती हार है। शेर कहता है कहाँ से आया, क्या आया, इस सब पर मत जाना, ये हार जो है अकेला तुम्हारे जीवन पर्यंत का खर्चा उठा देगा, इतना महंगा है, ये मेरी तरफ से तुमको उपहार, तो तुम्हारा क्योंकि तुमने कष्ट बताया, धन है तो ये धन की आपूर्ति कर देगा। पंडित जी खुश हो जाते, चले जाते हैं। और सोना है, बेचे कहाँ, अरे सुनार को भी तो बचाया था। सुन, सुनार के पास तुरंत पहुंच जाते हैं, सुनार भी आओ भगत करता है, पहचान जाता है। वो महंगा हार निकाल कर सीधे, अब आप थोड़ा थोड़ा सा गेस कर रहे होंगे, आपके दिमाग में चल रहा होगा, पर बड़े दिलचस्प मोड़ पर ये कहानी जाती है। सुनार हाथ में लेता है वो सोने का हार और देखकर चौंक जाता है। बोले ये आपको कहाँ से मिला? वो बता देते हैं कि भाई सिंह ने दिया, लेकिन वो सुनार जो है उसको लेकर थोड़ा सा चौंक जाता है। और उसकी भी एक वजह होती है। वो पहले तो पत्नी को कहता है भाई इनको भोजन वोजन कराओ, विश्राम की जगह दो, तो विश्राम की जगह दे देते हैं। वो एक तरीके से वहाँ पर रोक ले, बोले मैं इसको लेकर जा रहा हूँ, कुछ लोगों से बात करता हूँ, फिर बेचने की बात होगी, महंगा लगता है। तुरंत राजा के पास जाता है। दरअसल उसी सुनार ने यह हार बनाया होता है और राजकुमार के लिए बनाया हुआ। राजकुमार बहुत समय से लापता थे, जंगल में शिकार करने गए थे, वापस नहीं लौटे, और ये हार जैसे ही दिखता है तो वो सुनार जो है, पहले सुनार को तो पता है कि शेर के पास से हार मिला है, हो सकता है शेर मार खा गया हो राजकुमार को और ये हार उसके पास रखा हो, लेकिन वो उसको इनाम का लालच भी आता है।
कि महाराज की नज़रों में मैं अपना थोड़ा सा नंबर्स बढ़ा लूँगा। तो वो कहता है कि महाराज ये मैंने हत्यारे को पकड़ रखा है, घर पर है, ये हार उसका सबूत है, ये हार लेकर आया था मेरे पास बेचने के लिए, मैंने बनाया था, तुरंत पहचान लिया। सिपाही जाते हैं, घर से पंडित को उठा लेते हैं, जेल में डाल देते हैं, वो गिड़गिड़ाता रहता है, सारी चीज़ें बताता कौन मानने वाला भाई, किसने दिया, क्या दिया, किसी ने हत्या की होगी। अब काल कोठरी में बैठा हुआ है पंडित, सबको बोल रहा है, वो याद आ रही जानवरों ने कहा था इस पे भरोसा मत करना। अच्छा ये बोलने वालों में सांप तक था, तो तीन लोगों को तो आजमा लिया था, अब सांप को आजमाने की बारी थी। अब सांप तो ऐसे हैं कि ध्यान कर लो तो भी प्रकट हो जाते हैं, और दूसरा काल कोठरी में कोई पहुंच सकता था तो वही पहुंच सकता था। पूरे मन से ध्यान लगाते हैं पंडित जी, और सांप भी जो है खिड़की और सुरंगों के रास्ते से वहाँ पर प्रकट हो जाते हैं। बोले हाँ जी बताइए पंडित जी। तो वो कहते हैं कि यार ऐसी ऐसी समस्या है, देखो बुरे फंस गए हैं, मामला ये था, हार आया, अब इससे निकालो, कोई यत्न है, कोई तकनीक लगा सकते हो। अब सांप जो है वो बड़े धैर्यपूर्वक कहता है कि हाँ इससे निकलने का एक तरीका है, मैं रानी को डसूँगा और इस अंदाज में डसूँगा कि तुम्हारा हाथ लगाने से ही उनका विष उतरेगा। तो मान जाते हैं वो बात, बोले यार देखते हैं, और तुम बोले ये तुम्हारा काम है कि तुम किस तरह से इन लोगों को बोलते हो कि तुमको रानी के पास ले जाए। सांप महोदय जाकर डस लेते हैं रानी को, रानी का शरीर नीला पड़ जाता है, सारे वैद्य आ जाते हैं, सब आ जाते हैं, सब कुछ आजमा लेते हैं, फ़ायदा नहीं होता। राजा बहुत परेशान होता है। इधर पंडित जी लगातार पहरेदारों को कह रहे थे भाई मुझे ले जाओ, मुझे ले जाओ, मैंने भी सुनी है चर्चा, रानी को सांप ने काटा है, मेरे पास इलाज है। और दुनिया भर के इलाज हो जाते हैं, जब कुछ नहीं होता है तो फिर एक पहरेदार को लगता है राजा साहब को कम से कम ये बात तो बतानी चाहिए कि ये व्यक्ति जो है इलाज का दावा कर रहा है। बताते हैं, राजा कहता है अरे तुरंत बुलवाओ भाई, कोई भी अगर दावा कर रहा है तो वो ज़रूरी है, कोई इलाज काम नहीं आ रहा। पंडित जी आते हैं, पंडित जी वहाँ पर आकर जैसा तय हुआ था सांप के साथ में सर पर हाथ रखते हैं, विष उतर जाता है। अब जैसे ही उतरता है राजा खुश हो जाता है, राजा पूरी घटनाक्रम को समझना चाहता है। पंडित जी समझा देते हैं भाई देखिए सत्यता में ये सारी बातें थी, इस तरीके से हुआ, चार लोगों की मदद की थी, तीन तो जानवर थे जो मेरे पूरे तरीके से काम आए, एक मनुष्य था जिसने मुझे उलझा दिया, फंसा दिया। अब राजा को बात अब वाजिब लगती है जब रानी ठीक हो जाती है तो वो सुनार को पकड़ते हैं, कारागार में डालते हैं, या पंडित को जो है कुछ इनाम दक्षिणा देते हैं, कुछ काम वाम की व्यवस्था करते हैं, और इस तरीके से पंडित के लिहाज से सुखद अंत हो जाता है, सुनार के लिहाज से नहीं होता है। फिर इस कथा में ये बताया गया है कि किस तरह के तीन व्यक्तियों को, दरअसल इसी कथा में आता है कि सांप जो है वो ये ज्ञान देता है पंडित जी को कि तीन तरह के व्यक्तियों पर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए। एक जो धन का लोभी हो, दूसरा, जो पूर्व का बैरी हो। तीसरा, जो अधिक पुरुषों और अधिक स्त्रियों में आसक्ति रखता हो, यानी चाहे वो स्त्री हो चाहे पुरुष हो, किसी भी व्यक्ति के बारे में बात, बहुत ज़्यादा पुरुषों और स्त्रियों में आसक्ति रखने वाले जो लोग होते हैं उन पर भी भरोसा नहीं रखना चाहिए। ये सबक हैं पुराने सिखाए गए। धन का लोभी, आपका कितना सगा हो, कितना करीबी दोस्त हो, अगर वो धन का लोभी है, धन के पीछे भागता है, स्वार्थ सिद्धि करता है, जीवन में आपको झटका देगा ही देगा। इसलिए धन के लोभियों से हमेशा सावधान। और देखिए, यहाँ बात आपके अपने बहुत ही सगे वालों की भी है, तो हमेशा सावधान रहिए। दूसरी बात ये भी है कि हम दूसरों के लिए तो सारी कहानियाँ सुन लेते हैं, अपने अंदर पहले ये सच्चरित्र पैदा कीजिए, अपने अंदर पहले ये गुण पैदा करिए कि आप किसी के साथ ये नहीं करेंगे, आप धन के लोभी नहीं बनेंगे, आप किसी के बैरी नहीं बनेंगे। यानी पूर्व का बैरी, पहले से किसी का बैर चल रहा हो, वो भी बहुत खतरनाक होता है। और तीसरा है, अधिक स्त्री और पुरुषों में जो बहुत ज़्यादा आसक्ति रखता है, वो लोग भी भरोसे के लायक नहीं होते, किसी के भी भरोसे, और ये हम सब जानते हैं जीवन में। तो ये ये अगर इतने बुरे गुण हैं कि किसी और में हो तो उस पर भरोसा मत करो, तो आप में तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और इस कहानी की ये सीख भी है। उम्मीद करता हूँ कहानी आपको अच्छी लगी होगी। हितोपदेश पंचतंत्र की कहानियाँ बहुत महत्वपूर्ण होती है। कहानी हाल में मुझे पढ़ने को मिली थी और मुझे लगा कि मुझे इसको आपको भी बताना चाहिए और पेश करना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।